पंजाब अते हैरन दे विचे चोन ने दी प्राडी नू अग लगाए जान तो बाद दिल्ली सरकारवलों ए तरक दिता जान दा है के उथे परदोशन दा लेवल बाद गया है अजे हाई एक वर फिर दिल्ली दे मख मंतरी अर्वेंद केजरी वाल ने दावा कीता है के बाकी सूब्यांद विचे प्राडी जलाए जान दे नाल दिल्ली दा प्रदोशन लगातार वदा जारे है जेस नाल प्रदोशन दी समस्या भी हो रही है अते करोन ना दे केस भी वद लगेने दिल्ली दे मख मंतरी अर्वेंद केजरी वाल ने दिल्ली दे लोकानू एक अपील कीती है के जेकर असी परदोशन नू काबू करने ता सानू इस दवाली ते पिटाके नहीं जलाओने चाहिए इस तोलावा दिल्ली दे मख मंतरी ने प्राडी नू साड़े जान द सारी नहीं सरकारानों जिम्मेवार्दा से है की कुछ करने दिल्ली दे मुखमांतरी अर्विंद केज्री वालदा प्राडी बारे अधे दिवाली मनाई जान बारे तुसी खोदी देखला इस वक्त दिल्ली में करोना और पॉल्यूशन दोनों का बड़ा कहर चाया हुआ है और दिल्ली के लोग दिल्ली सरकार मिलके पूरे प्रयास कर रहे हैं इस स्थिती से निपटने के लिए पॉल्यूशन की वजए से करोना की स्थिती जादा खराब हो रही है हर साल इस वक्त पॉल्यूशन इन दिनों में होता है क्योंकि पराली जलने का धुँआ दिल्ली की तरफ आता है दुख की बात ये है कि पिछले कई सालों से ये हो रहा है लेकिन कोई भी थोस कदम उन सरकारों ने अपने किसानों के लिए नहीं उठाया उन राज्यों के किसानों से मेरी बात हुई और किसानों ने कहा जी हम पराली जलाना नहीं चाहते पराली जलाने से तो हमारी मिट्टी के जमीन के बैक्टेरिया खराब हो जाते हैं जल जाते हैं हमारी मिट्टी कम उपजाव होती है लेकिन हमारे पास चारा क्या है हमारी सरकारों ने हमारे लिए कुछ नहीं किया तो इस सिलसले में दिल्ली सरकार ने बहुत अच्छा कदम उठाया दिल्ली सरकार ने पूसा इंस्टिटूट के साथ मिलके दिल्ली के लोगों ने एक समाधान दिया है कि अब पराली जलाने की जरूरत नहीं है पराली के अंदर हम केमिकल अगर डाल दें पूसा इंस्टिटूट ने एक केमिकल बनाया है अगर वो केमिकल का छिड़काव कर दें तो 20 दिन के अंदर पराली जो है वो खाद में कनवर्ट हो जाती है इससे चिवात और क्या हो सकती है तो मैं समझता हूं कि अब ये साल आखरी साल होना चाहिए जब हम इस धूएं से परिशान है अगली साल से अब किसी भी सरकार के पास ये बहाना नहीं है कि भई हम क्या करें पराली जलाने का हमरे पास कोई चारा नहीं है दिल्ली के लोगों ने आपको समधान दिया है अब हर सरकार अपने अपने किसानों की वैसे ही मदद करें जैसे दिल्ली की सरकार ने अपने किसानों की मदद किये लेकिन अभी तो पल्यूशन आ रहा है हम देख रहे हैं चारों तरफ आसमान भरा हुआ है धुएं से और करोना इसकी विज़े से करोना की स्थिती और खराब हो रही है तो इस बार पिछली बार भी हम लोगों ने दिवाली के टाइम पे पटाके ना जलानी की सौगन दखाई थी दिवाली पे हम सब लोगों ने कनौट प्लेस के अंदर सारी दिल्ली के लोगों ने मिलके दिवाली मनाई थी हम लोगों ने वहाँ पे लाइट शो रखा था आप सब लोग कनौट प्लेस आए थे इस बार भी हम लोग सब लोग मिलके दिवाली मनाएंगे पटाके नहीं जलाएंगे किसी भी हालत में अपने को पटाके नहीं जलाएंगे अगर पटाके जलाएंगे अपने बच्चों की जिंदगी के साथ खेल रहे हैं हम लोग अपने परिवार की जिंदगी के साथ खेल रहे हैं साथ बज़ के उन्तालिस मिनट से हम दिल्ली के सारे लोग एक साथ दिल्ली के दो करोड लोग मिलके लक्ष्मी पूजन करेंगे मैं अपने मंत्रियों के साथ दिल्ली में एक जगे लक्ष्मी पूजन शुरू करूंगा साथ बज़ के उन्तालिस मिनट पे कुछ TV चैनल उसका सीधा प्रसारन करेंगे, मैं आप सब से अपील करता हूँ, दिल्ली के मेरे सभी भाईयों, बहनों, मेरे सभी दिल्ली परिवार के लोगों से अपील करता हूँ, कि आप सब लोग उस वक्त अपना टीवी ओन करके, अपने अपने घर में, अपने अपने परिवार के साथ मिलके, बैठके हम साथ वहाँ पे पंडेजी मंत्रों चारण करेंगे और आप उसके साथ साथ अपने अपने घर में लक्षमी पूजन करें मैं समझता हूँ कि जब दिल्ली के दो करोड लोग मिलके एक साथ एक ही स्वर में लक्ष्मी पूजन करेंगे, दिवाली का पूजन करेंगे, राम्टिरंदर जी के चौदा वर्ष के वनवास से लोटने पे उनके आगमन, उनका स्वागत करेंगे तो पूरी दिल्ली के अंदर एक अद्भुत महोल होगा, पूरी दिल्ली के अंदर बहुत अच्छी तरंगे होंगी और मैं समझता हूँ इससे हमारी पूरी दिल्ली का भला होगा, दिल्ली के सभी लोगों का भला होगा, हमारे दिल्ली के हर परिवार के अंदर मंगली मंगल ह झाल झाल झाल